Welcome to Shrivastav classes. तो भाई जैसे कि आप सबको पता है, कल रात ही जो है एडमिट कार्ड रिलीज़ कर दिया गया है फोर्थ और सिक्स सेमेस्टर वाले स्टूडेंट्स का, सिर्फ बीए प्रोग्राम को छोड़ के, यानी कि बीए प्रोग्राम वाले बच्चों का अभी भी नहीं आया। टेंशन मत लो, आप लोगों का भी आ जाएगा बहुत जल्दी, जब भी आएगा इन्फॉर्म ज़रूर करूँगा। और भाई अभी तक आप लोगों ने वीडियो नहीं देखी है तो जाके देख लीजिएगा कि कैसे आप लोगों को जो है एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा उस वीडियो का। अब यहाँ पे भाई इस वीडियो में मैं आप लोगों को कुछ गाइडलाइंस बताने आया हूँ जो आप लोगों के एडमिट कार्ड पे भी लिखी होती है। उन गाइडलाइंस को आपको फॉलो करना है, वो कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं, वो सारी बातें आप लोगों को ध्यान रखनी है अपने एग्ज़ाम हॉल में या जाते समय। सबसे पहली बात भाई देख लो, आप लोग जब एग्ज़ाम सेंटर पे पहुँचोगे तो कम से कम तीस मिनट पहले जो है टाइम से पहुँच जाना। जैसे फॉर एग्जांपल आप लोगों का सुबह नौ बजे एग्ज़ाम स्टार्ट है तो भाई साढ़े आठ तक आप जो है अपने एग्ज़ाम सेंटर पे पहुँच जाना। और अगर भाई आप लेट एंट्री लेते हो तो लेट एंट्री भाई सिर्फ और सिर्फ तीस मिनट तक ही अलाउड है। जैसे फॉर एग्जांपल आप लोगों का नौ बजे एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाता है तो साढ़े नौ तक आप लेट होते हो तो साढ़े नौ तक एंट्री अलाउड है, उसके बाद भाई अलाउड नहीं है आप लोगों को। जब भाई आप एंट्री ले लोगे तो एंट्री लेने के बाद भाई आप लोगों को दूसरी बात ये ध्यान रखना है कि आप लोग अगर मोबाइल फ़ोन वगैरह लेके जाते हो तो भाई वो चीज़ आप लोगों के खुद के रिस्क पे है, वहाँ पे कोई भी सुविधा वगैरह नहीं होती है मोबाइल फ़ोन वगैरह रखने की, आपका सामान रखने की। तो ट्राई करना भाई कम से कम सामान लेके जाओ, मोबाइल फ़ोन वगैरह जो है वो छोटा वाला सस्ता वाला लेके जाओ तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि चोरी वोरी हो गया तो भाई वो उसके लिए सेंटर या यूनिवर्सिटी जो है वो रिस्पॉन्सिबल नहीं होगी। तीसरा डाउट भाई जो कॉमनली बच्चे पूछते हैं कि कार्डबोर्ड लेके जाना ज़रूरी है, तो भाई कार्डबोर्ड जो है उसकी ज़रूरत आप लोगों को नहीं पड़ेगी, क्योंकि कॉपी जो आप लोगों को क्वेश्चन पेपर होता है या आंसर शीट होता है वही अच्छी खासी मोटी होती है, कार्डबोर्ड की यहाँ पे आप लोगों को कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और बहुत से सेंटर भाई ऐसे भी हैं जहाँ पे कार्डबोर्ड आप लोगों को अलाउड भी नहीं किए जाएंगे। बहुत से बच्चे भाई ये भी पूछते हैं क्या हम बैग ले जा सकते हैं, तो देखो भाई कुछ बैग कुछ सेंटर्स में तो बैग आप लोगों को अलाउड करेंगे और कुछ सेंटर्स ऐसे हैं भाई जिनमें आप लोगों के बैग जो हैं वो भारी लगवा देंगे। तो ये चीज़ भी भाई आप लोगों के ऊपर डिपेंड है, अगर लेके जाना है तो आप देख लीजिएगा, वहाँ पे कोई सुविधा वगैरह हर सेंटर्स की अलग-अलग है, कुछ अंदर लेके जाने देते हैं बैग और कुछ अंदर नहीं लेके जाने जाते। बहुत से भाई बीकॉम के बच्चे ये पूछते हैं कि कैलकुलेटर अलाउड है तो हाँ भाई कैलकुलेटर अलाउड है, बट ज़्यादा हाई फाई वाला कैलकुलेटर अलाउड नहीं है, सिंपल सा नॉर्मल सा जो कैलकुलेटर होता है वो आप लोगों को अलाउड है। साथ ही साथ भाई आप लोग जो है अपने कोई और डिवाइस जो है लेके मत जाइएगा, लाइक आप लोगों को स्मार्ट वॉच वगैरह जो है पहन के नहीं जानी है, लेकर नहीं जानी है आप लोगों को। नॉर्मल जो घड़ी होती है आप वो पहन के जा सकते हैं, स्मार्ट वॉच वगैरह जो है वो सब चीज़ें पहन के मत जाइएगा। जब भाई आप उस रूम में एंटर कर लोगे जिसमें आप लोगों को एग्ज़ाम देना है, यानी कि एग्जामिनेशन हॉल में जब एंट्री कर लोगे तो वहाँ पे भाई कुछ बातों का आप लोगों को ध्यान देना है। जैसे कि भाई सबसे पहले जब आप लोगों की अटेंडेंस होती है, टीचर आप लोगों के पास आएगा एक अटेंडेंस शीट लेके, तो उसमें सिग्नेचर करना भाई मत भूलना, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वो इसलिए कि भाई अगर आप लोगों को SOL वाले जो है एबसेंट दे देते हैं तो उसमें भाई आप लोगों की अटेंडेंस शीट ही मंगाई जाएगी कॉपी, और इसी से ही पता चलेगा कि आपने पेपर दिया है या नहीं दिया है। एक बार को टीचर भूल जाए बट आप जो है इसमें साइन करना मत भूलना। दूसरी बात भाई आप लोगों को ये ध्यान रखनी है, जो भी आप लोगों की आंसर शीट मिलेगी आप लोगों को, उसमें डिटेल्स वगैरह जो है आप लोग बिल्कुल करेक्ट भरना एडमिट कार्ड के अकॉर्डिंग। चाहे आप सब कुछ गलत कर देना, लेकिन आपका जो भाई एग्ज़ाम रोल नंबर होता है ना, जो एडमिट कार्ड पे आप लोगों को लिखा हुआ मिल जाएगा, बस इसे गलत मत करना। अगर ये गलत कर दे तो भाई दिक्कत वाली बात है, बाकी तो आप कुछ भी अगर गलती से भी मिस्टेक कर देते हो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बट एग्ज़ाम रोल नंबर जो है उसे गलत भूल के भी मत कर देना। फिर भाई आप अपना एग्ज़ाम दे लेना। अब एग्ज़ाम देने के बाद भाई इन केस मान लो किसी बच्चे का टाइम से पहले भाई एग्ज़ाम जो है ख़त्म हो जाता है, तो क्या भाई वो सेंटर को छोड़ के जा सकता है या एग्जामिनेशन हॉल से निकल सकता है? तो देखो भाई, जो आप लोगों का एग्ज़ाम ख़त्म होने का जो टाइम है, फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं हम अपना आपका छः बजे का है, शाम का छः बजे का एग्ज़ाम खत्म होने का, तो उससे भाई तीस मिनट पहले तक ही अलाउड है, यानी कि तीस मिनट पहले जो है आप लोगों को छोड़ा जाएगा, उससे पहले नहीं छोड़ा जाएगा। फिर चाहे आप लोगों का एग्ज़ाम हुआ हो या ना हुआ उन्हें मैटर नहीं करता, सिर्फ तीस मिनट पहले से आप लोगों को छोड़ना स्टार्ट करेंगे, यानी कि साढ़े पाँच बजे के आसपास से आप लोगों को जो है वो छोड़ना स्टार्ट करेंगे। अब यहाँ पे एडमिट कार्ड के बारे में एक बात और समझ लो भाई, जो आप लोगों को एडमिट कार्ड आप डाउनलोड करोगे लेकर भाई आप लोगों को एडमिट कार्ड भी लेकर जाना है इसका प्रिंट आउट, साथ ही साथ भाई आप लोगों को एक गवर्नमेंट आईडी जो है वो भी लेकर जानी है अपने एग्जामिनेशन सेंटर पे। गवर्नमेंट आईडी भाई आप लोगों की कुछ भी हो सकती है, for example Aadhaar card, PAN card या वोटर आईडी कार्ड, कोई भी आप गवर्नमेंट आईडी जो है लेके जा सकते हो। बहुत से बच्चे ये पूछते हैं कि हम SOL का आई कार्ड भी लेके जा सकते हैं, तो भाई जा सकते हो, वैसे वो कोई कंपलसरी नहीं है, कोई मैंडेटरी नहीं है, बट जो है आप लोगों की जो मैंडेटरी चीज़ है वो है भाई आप लोगों का सबसे पहले तो ये एडमिट कार्ड का प्रिंट आउट, दूसरा जो है भाई आप लोगों का एक गवर्नमेंट आईडी, ये दोनों चीज़ें जो है बहुत ज़्यादा मेन है, अपनी गवर्नमेंट आईडी ज़रूर लेके जाइएगा, अदरवाइज़ भाई आप लोगों को एग्ज़ाम हॉल में बैठने नहीं दिया जाएगा। बहुत से बच्चे भाई यही पूछते हैं कि एडमिट कार्ड में लेमिनेशन करा ले, तो देखो भाई अभी लेमिनेशन मत कराना, एडमिट कार्ड में हो सकता है वो जो है सिग्नेचर वगैरह करें एग्जामिनेशन हॉल के टाइम पे जब आप लोगों का एग्ज़ाम होगा फर्स्ट टाइम, तो हो सकता है वो लोग एडमिट कार्ड पे सिग्नेचर वगैरह करें, तो अभी जो है लेमिनेशन वगैरह मत कराना। और ये भी पॉसिबल है कि भाई एडमिट कार्ड में अभी कुछ मिस्टेक्स हो, कुछ गलतियां हो, तो वो सब चीज़ें आप ढंग से जो है चेकआउट कर लीजिएगा, और अगर कोई दिक्कत हो तो भाई आप जो है SOL ऑफिस जाके इस चीज़ को ठीक करा लीजिएगा। बाकी कोई भी आप लोगों के डाउट हो तो प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में बता देना, अदरवाइज़ इंस्टाग्राम पे आ जाना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पे भी आप लोगों के सारे डाउट जो है क्लियर कर दूँगा। आई होप भाई आप लोगों को सारी गाइडलाइंस जो है स्टेप बाय स्टेप अच्छे से समझ में आ चुकी होगी। टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, कुछ भी दिक्कत आ रही है नीचे कमेंट बॉक्स में बताना, मैं उसके रिगार्डिंग वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।